इस projecter को लेके आपने जितनी हाइप क्रिएट की थी ना, तो जैसे ही ये projecter मेरे पास में आया, मैंने कहा भाई अनबॉक्सिंग रिव्यू को छोड़ो, बाद में करेंगे, सबसे पहले जो है इसको हम टेस्ट करेंगे, इसका स्क्रीन, और देखेंगे कि भैया क्या है, कैसा है। तो देख लो, इसको मैंने जो है सबसे पहले बॉक्स से निकाला और यहाँ पर मैंने फिट करके पावर ऑन कर दिया है, वाईफाई से भी सेटिंग कर दिया है ताकि जो वीडियो लेट ना हो और हम जो है सबसे पहले चेक करें इसकी video quality.
Audio Jungle. Audio Jungle.
So guys, ये वो projecter है जिसका रिव्यू और अनबॉक्सिंग, अनबॉक्सिंग तो नहीं, रिव्यू का वीडियो आप लोग कई दिनों से कह रहे थे, ठीक है। और जिस ब्रांड का कह रहे थे भाई, उस ब्रांड का projecter तो मुझे मिला नहीं, ठीक है। मगर जैसे कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में भी कहा, ब्रांड भाई वो कंपनी जो जिस अपने ब्रांड के नाम से ही सेल करती है, बाकी जो प्रोडक्ट होता है, जो मॉडल होता है वो सेम होता है, ठीक है। तो देख लो यहाँ पर और भी आपको जो है जिस भी ब्रांड का आप खोज रहे हो, देख लो यहाँ पर आपको सेम ही चीज़ मिलेगा, सिर्फ जो है यहाँ पर ब्रांड का नाम जो है वो ब्रांड जो है अपना करा सकती है। तो ये projecter देखो आया है ट्रेंडिंग गैजेट से, और यहाँ पर देखो कोई भी ब्रांड का नाम नहीं है। आप यहाँ चाहो, आप अगर अपने ब्रांड के नाम से बेचना चाहो तो यहाँ पर जो है अपना ब्रांड का नाम लगा सकते हो, जो कि हो, हो सकता है, ठीक है। और उसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है। ये बॉक्स है, बॉक्स देख लो, ठीक है। तो किसी भी ब्रांड हो, मतलब किसी भी ब्रांड का projecter हो, अगर यही मॉडल है तो आपको यही बॉक्स मिलने वाला है। खाली डिफरेंट इतना रहेगा कि जिस ब्रांड, जो भी ब्रांड रहेगा ना, उस ब्रांड का आप यहाँ पर अलग से प्रिंट करा सकते हो, ठीक है। तो यही सब चीज़ है, जितने भी प्रोडक्ट आ रहे हैं सब चाइना से आते हैं और प्रोडक्ट जो है सेम ही होता है, सिर्फ ब्रांड का नाम चेंज होता है। और projecter के साथ आपको क्या-क्या मिलने वाले हैं, तो यहाँ पर जैसे कि मैंने कहा कि पहले ही मैंने जो है projecter को लगा के इसका जो स्क्रीन मैंने देखने की कोशिश की है ना, तो मुझे बहुत ज़्यादा ये था कि आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांडिंग थी भाई, बहुत ज़्यादा डिमांड थी और यूट्यूब पे भाई बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट थी, इसलिए जो है मैंने सबसे पहले projecter आते ही अनबॉक्सिंग वगैरह नहीं किया, सबसे पहले projecter को लगाया और ऑन करके देखा तो ब्राइटनेस जो है काफ़ी अच्छा लगा मुझे। ब्राइटनेस है projecter में, ये मैं एग्री करता हूँ। और यहाँ पर जो है पावर केबल मैंने निकाल लिया था, ठीक है। रिमोट कुछ इस तरह का रिमोट मिलता है इसके साथ में, जिस पे जो है सेल नहीं होता है, किसी भी projecter में सेल नहीं देता है, तो सेल जो है मैंने लगा लिया है। और इस तरह का बॉक्स है, बॉक्स के अंदर आपको जो है कुछ और चीज़ें मिल जाएंगी। तो यहाँ पर जो है देख लीजिए, ये ए बी का, अ, इन आउटपुट आपको मिल जाएगा, ए वी केबल मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर वी जी ए केबल दिया है, जो कि बहुत सारे projecter में वी जी ए केबल देता नहीं है, तो वी जी ए केबल जो है वो दिया हुआ है। और उसके बाद में H D M I cable दिया हुआ है, और इसके साथ जो है दो थ्री डी ग्लासेस भी दिए हैं रेड एंड साइन के, जो कि मेरे ख्याल से हाँ अंदर में है, मैंने चेक किया था, ठीक है। तो यहाँ आप देख लीजिए दो थ्री डी ग्लासेस हैं। अब इसको क्या निकालना है, इसका तो कुछ काम है ही नहीं। तो कुल मिला के projecter में यही चीज़ है और एक छोटा सा यूजर मैनुअल, ठीक है, इस तरह का यूजर मैनुअल आपको मिल जाएगा। और ना ही projecter में और ना ही बॉक्स में कहीं भी आपको किसी भी ब्रांड का नाम नज़र नहीं आएगा। तो चलिए अब जो है projecter की बाकी जो पिक्चर क्वालिटी वगैरह है, साउंड क्वालिटी वगैरह है, ब्लरनेस वगैरह है, सारा चीज़ जो है देखते हैं और इसका टेस्ट करते हैं। तो भाई ये जो देख रहे हो ना, ये है इसकी वीडियो क्वालिटी। ब्राइटनेस के मामले में कहूँ तो जी हाँ, ब्राइटनेस मुझे इस projecter में ज़्यादा लगा, ठीक है। तो ब्राइटनेस अच्छा है और ये आप देख सकते हो इसका इंटरफेस, इतने लाइट एक कमरे में जो है एक सिंगल लाइट जल रहा है और इसके बाद भी जो है इस तरह का ब्राइटनेस आपको देखने को मिल रहा है। यानी कि अब जो है पिक्चर क्वालिटी जो है देखते हैं, चेक करते हैं और पिक्चर क्वालिटी में कैसा रहेगा पिक्चर क्वालिटी, ब्राइटनेस तो ज़बरदस्त है। तो भाई अब जो है हम करेंगे इसका पिक्चर क्वालिटी टेस्ट। ब्राइटनेस के मामले में मुझे ब्राइटनेस ठीक है इम्प्रूव लगा। मैंने जितने भी projecter अभी के टाइम में मैंने रिव्यू किया है, ठीक है, तो ब्राइटनेस मुझे सही लगा। सिर्फ ब्राइटनेस सही होने से नहीं होता है, आगे की और भी चीज़ें जो है मैं डिस्कस करूंगा कि क्या-क्या चीज़ें सही है नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले जो है हम इसको टेस्ट करेंगे इसकी पिक्चर क्वालिटी। तो यहाँ पर जो है मैंने अपना वाईफाई से जो है इसको कनेक्ट कर लिया है और इसको जो है हम सबसे पहले यूट्यूब ओपन करेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए यूट्यूब ओपन हो चुका है और यहाँ पर सबसे पहले जो हम देखेंगे वो है इसकी ब्लरनेस, जो कॉर्नर के जो ब्लरनेस है वो कितनी है, ठीक है। ये आज के टाइम में हर projecter में इम्पोर्टेंट होता है। कॉर्नर ब्लर के मामले में कहूँ तो मुझे जो है यहाँ पर कॉर्नर्स में उतनी शार्प क्लियर टेक्स्ट नज़र नहीं आ रही है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हल्के फुल्के आपको जो है यहाँ पर ब्लरनेस का एहसास हो जाएगा, ब्लरनेस रहेगी, मगर इतनी भी ज़्यादा ब्लरनेस नहीं है कि आप उसे मतलब इग्नोर ना कर पाएँ। तो है ब्लरनेस है, हल्की फुल्की है, ठीक है, इसे जो है आप इग्नोर कर सकते हैं। तो इसको जो है मैंने फुल सेंटर में रख के जो है कीस्टोन करेक्शन वगैरह करके जो है देखा है, तो कुछ इस तरह का रिजल्ट देखने को मिल रहा है। ब्लरनेस तो है, ठीक है, ऊपर का थोड़ा क्लियर है, कॉर्नर अगर देखें तो ब्लर है, सेंटर में थोड़ा फोकस है। और आगे जो है हम यहाँ पर कोई वीडियो कंटेंट प्ले करते हैं तो चलिए मैं कुछ वीडियो कंटेंट प्ले करके देखते हैं इसकी ब्राइटनेस और पिक्चर क्वालिटी। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पिक्चर क्वालिटी कुछ इस तरह है, ब्राइटनेस तो है। आ, कलर के बारे में बात करें तो कलर वगैरह भी ठीक है, है ना, मगर उतने डीप मुझे नज़र नहीं आ रहे हैं। अब जो है कमरे का लाइट ऑन है और विजिबिलिटी कुछ इस तरह की है। पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो ठीक ठाक है और कलर भी जो है ठीक है, डीप कलर जो मैं कहूँ तो उतने डीप कलर नहीं है, मगर हाँ अच्छे खासे आपको जो है यहाँ पर कलर विजिबिलिटी देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब जो है मैं इसको लाइट ऑफ करता हूँ और उसके बाद में जो है देखते हैं कि डार्क रूम में ये आपको कैसा विजिबिलिटी दिखाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कि आ, हमने जो है कमरे का लाइट ऑफ कर दिया है। ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी है, ठीक है, लाइट ऑफ के बाद में ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी है। और projecter के बारे में यही कहूँगा कि ब्राइटनेस जो है काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस है। और अभी मैं किसी के साथ कंपेयर नहीं करूँगा, आपने मेरे जितने भी वीडियो पिछले जो रिव्यू वीडियो देखे हैं उस हिसाब से मैं कह रहा हूँ कि ब्राइटनेस अच्छी है। मगर अभी हमने जो है इसका बड़ा स्क्रीन का टेस्ट अभी तक नहीं किया है। मैं इसी वीडियो में करने वाला था, है ना, इसी वीडियो में ही सबसे पहले 300 इंच का स्क्रीन या उससे ज़्यादा का स्क्रीन करने वाला था, मगर बाहर जो है बारिश हो रहा है, इस वजह से जो है मैं नहीं कर पाया। तो नेक्स्ट वीडियो जो है वो ज़रूर से ज़रूर रहेगा, ठीक है। और मैं भी जो है गुरुवार तक आपको 300 इंच का इसका वीडियो मिल जाएगा। तो अभी के टाइम में हम देख रहे हैं अपने कमरे में 12 फीट के डिस्टेंस में ये 100 इंच का स्क्रीन बना रहा है। जो मेरा जो स्क्रीन है, जो मैंने बॉर्डर बनाया है, मेरा जो स्क्रीन मैंने क्रिएट किया है 107 इंच का है, जो कि इससे आप देख सकते हैं। तो 100 इंच के आसपास का स्क्रीन ये बना रहा है 11 फीट के डिस्टेंस में। और कलर वगैरह जो है मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, कॉन्ट्रास्ट रेशियो ठीक है, उतने डीप ब्लैक नहीं है। बाकी projecter के कंपैरिजन में अगर मैं करूं तो उतने डीप ब्लैक आपको नज़र नहीं आ रहे हैं, कलर भी जो है हल्के उतने डीप कलर नज़र नहीं आ रहे हैं, मगर हाँ ब्राइटनेस काफ़ी बढ़िया है और पिक्चर क्वालिटी भी अच्छी है। और यहाँ पर जैसे कि मैंने एक और projecter भी कहा था, ठीक है, यहाँ पर अगर हम सेटिंग में जाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए एच डी, तो यहाँ पर भी जो है आपको एच डी से ऊपर कोई रेजोल्यूशन आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, H D sorry full H D से ऊपर कोई रेजोल्यूशन नहीं मिलेगा। नॉर्मली कुछ projecter में होते हैं जो फोर के वीडियो तक भी मतलब दिखा देते हैं, अगर वीडियो आपका अगर फोर के और यहाँ पर मैं जो एट के वीडियो प्ले कर रहा हूँ तो यहाँ पर फुल एच डी से ऊपर भी ऑप्शन आने चाहिए जो कि नहीं आ रहे हैं, यानी कि यहाँ पर जो है आप थाउजेंड एटी पी पे ही देख सकते हैं या फिर उससे लो के वीडियो जो है यहाँ पर देख सकते हैं। और ये जो वीडियो चल रहा है फोर के वीडियो तो है, मगर ये चल रहा है थाउजेंड एटी पे पी पे, यानी कि फुल एच डी पे। अब दोस्तों यहाँ पर जो है मैं आपको projecter का जो फ़ैन का नॉइज़ है वो सुनाने वाला हूँ। तो आप सुन सकते हैं कि फ़ैन का जो नॉइज़ है वो थोड़ा सा ज़्यादा है।
दोस्तों ओवरऑल अगर मैं पिक्चर क्वालिटी की बात करूं तो ठीक ठाक है, मगर उतना गुड नहीं कहूँगा मैं, ठीक है। तो ये सारा चीज़ जो है मैं कंपैरिजन वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ कि पिक्चर क्वालिटी में अभी जो है जितने भी मैंने projector review किए हैं तो कौन से projecter सही है, किसकी क्वालिटी अच्छी है। फ़िलहाल अगर कहूँ तो पिक्चर क्वालिटी उतना भी गुड नहीं है। ब्राइटनेस है पिक्चर projecter में जो है ब्राइटनेस अच्छा है, कलर्स जो है थोड़े से मतलब थोड़े लाइट कलर है, उतने डार्क कलर नहीं है। ब्लैक अगर देखें तो ठीक है, बाकी projecter के हिसाब से ब्लैक मुझे जो है उतने फुल या डीप ब्लैक जो कहते हैं डीप ब्लैक नहीं लगे। शायद यही वजह है कि थोड़ा सा जो है projecter ब्राइटनेस जो है वो थोड़ा ज़्यादा आपको दे रहा है, ठीक है। तो भाई कुल मिला के अगर बात की जाए इस projecter के बारे में तो projecter ब्राइटनेस ज़रूर आपको देता है, ठीक है। आप अगर एक ब्राइटर projecter चाहते हैं तो ये projecter आपके लिए है। कलर्स जो है थोड़े से डल आएंगे, पिक्चर क्वालिटी मुझे उतनी इम्प्रेसिव नहीं लगी, ठीक है, और ठीक ठाक है, मगर आप घर के लिए मतलब देखो यार ये सब चीज़ जो है ना, जो डिटेल्स हैं ये हम लोग रिव्यू करते हैं, इसलिए हम ये चीज़ों इन चीज़ों को जो है पकड़ पाते हैं। तो यहाँ पर अगर फर्स्ट टाइम में भी देखोगे, फर्स्ट टाइम अगर आप लोगे तो आपको जो है ये पसंद ही आएगा, है ना। तो यहाँ पर पिक्चर क्वालिटी ओके है, not good. और बात करें ब्राइटनेस अच्छी है, कलर थोड़े से फीके कलर है, डीप कलर नहीं है। और यहाँ पर जो यूट्यूब पे वीडियो जो प्ले हो रहे हैं वो थाउजेंड एटी पी पे ही चल रहे हैं। आप यहाँ पर फोर के वीडियो वगैरह जो है यहाँ पर मेंशन मतलब दिखा नहीं रहा है, तो आपको जो है यूट्यूब अगर आप प्ले करेंगे तो आपको थाउजेंड एटी पी पे ही देखना होगा या फिर उससे कम में देखना पड़ेगा। तो ओवरऑल जो पिक्चर क्वालिटी ओके है, not good ये कहूँगा मैं। फ़ैन का जो नॉइज़ है मुझे थोड़ा ज़्यादा लगा। इसके अलावा इसका जो साउंड क्वालिटी है, जो इनबिल्ट स्पीकर दिया है तो साउंड क्वालिटी भी ठीक ठाक है। आपको ज़्यादा डिस्टॉर्शन जो इंग्लिश में कहते हैं ना, तो ज़्यादा मतलब आ, फटा, अपने जो देसी लैंग्वेज में होता है फटा साउंड नहीं है, ठीक है, क्लियर साउंड है। तो आप बिना होम थिएटर के भी सिर्फ इस projecter से जो है मूवी वगैरह जो है देख सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपके पास में एक्स्ट्रा होम थिएटर नहीं है, होम थिएटर है तो भाई projecter का इनबिल्ट स्पीकर जो है यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं, होम थिएटर लगाओ और धमाल साउंड सुन लो। सो गाइस ये था इस projecter का रिव्यू। कंपनी का नाम आप जो भी ले सकते हैं, ठीक है, चाहे आप विविड बोलो, akey7 max बोलो या फिर Tonzo बोलो, जो भी बोलो, ठीक है, projecter सेम है। आपको जो है सिर्फ यहाँ पर ब्रांडिंग जो है, ब्रांड के नाम जो है चेंज होंगे और फिर भी आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, या फिर आप मेरी इस बात से एग्री नहीं करते हैं, तो आप जो है कमेंट बॉक्स में अपनी जो राय है, अपनी जो सजेशन है, या फिर जो कहना चाहते हैं वो मुझे कह सक कह सकते हैं, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आपकी कमेंट का जो है इंतज़ार रहेगा कि आप क्या सोचते हैं, तो आपकी राय जाननी बहुत ज़रूरी है। जो मैं कह रहा हूँ कि projecter जो है ब्रांड चेंज होते हैं, मगर projecter जो जो मॉडल होते हैं वो सेम होते हैं, ठीक है। तो इस बारे में आपका क्या ख्याल है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कुल मिला के बात करें तो जो भी रिव्यू था वो मैंने आपको दे दिया, अब आपकी मर्ज़ी आप इसके बारे में क्या सोचते हैं क्या नहीं। ये मेरी ओपिनियन थी और मैंने जो है अपने तरफ से कोशिश की, जो मुझे दिखाई दे रहा है, जो मैं महसूस कर रहा हूँ वो आपको क्लियरली कह सकूँ। तो आज का वीडियो बस इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।